Hello learners, welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज मैं आपके साथ class twelfth business study UP board का चैप्टर वित्तीय बाजार का सेकंड पार्ट डिस्कस करने जा रही हूँ। ये दूसरा भाग है हमारे इस चैप्टर का। इससे पहले मैंने इस चैप्टर में वित्तीय बाजार क्या होता है, उसका अर्थ क्या होता है, वो समझाया था। और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी, आपको समझाऊँगी वित्तीय बाजार के कार्य, यानी कि वित्तीय बाजार क्या-क्या सुविधाएँ प्रदान करता है या वित्तीय बाजार का मेन काम क्या है, जिसकी मदद से हम सिक्योरिटीज यानी जो भी हमारी प्रतिभूतियाँ हैं उनका लेन देन आसानी से कर पाते हैं। तो शुरू करते हैं पॉइंट नंबर वन से, बचतों को गति प्रदान करना यानी मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग। वित्तीय बाजार लोगों को बचतों को गत, लोगों की बचतों की गति प्रदान करता है। यह लोगों के पास बेकार पड़ी रोकड़ को उत्पादकीय कार्यों में लगाता है। यानी कि वित्तीय बाजार एक ऐसा स्थान है या एक ऐसा कार्य करने का एक माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने जितने भी सेविंग्स हैं यानी हमारी जितनी बचत है उसको हम सही जगह किसी एक कार्य करने लायक जगह पे लगा सके पैसा। इसको ऐसे समझिए जैसे आपका जो पैसा है वो आप घर में रखो तो उसका आपको इतना फायदा नहीं मिलेगा, उस बचत का आपको इतना फायदा नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप उसे बैंक में जमा कर देते हो तो वहाँ से आपको इंटरेस्ट मिलता है। तो आती है बात कि आप पैसा बैंक में जमा करते हो, इसके लिए बैंक आपको इंटरेस्ट यानी कि आपको ब्याज क्यों देता है? तो वो ब्याज इसलिए देता है क्योंकि वो आपके इस रखे रोकड़ को, इस रखे पैसे को कहाँ जमा करता, कहाँ इन्वेस्ट करता है या उनको कहाँ, उस पैसे को कहाँ लगाता है, बिजनेसमैन को देता है एज अ लोन। ठीक है, वो ऋण के तौर पर एक बिजनेसमैन, एक व्यापारी को देता है लोन, जिसके बदले वो आपको क्या देता है, ब्याज देता है। तो आपकी जो सेविंग है वो घर में पड़ी रहे और वो बेकार चली जाए, इससे बेहतर है कि आप उसे कहाँ लगाएँ, इस Financial Market में उस पैसे को लगाएँ। इसके लिए विभिन्न प्रकार के विपत्र उपलब्ध कराए जाते हैं। लोग अपनी इच्छा अनुसार विभिन्न प्रकार के विपत्र में निवेश कर सकते हैं। विभिन्न प्रकार के विपत्र लगाए जाते हैं, इसका अर्थ है कि अलग-अलग तरह की आपकी सिक्योरिटीज होती हैं, प्रतिभूतियाँ होती हैं, जिनमें आप क्या करते हैं, आ, पैसा लगाते हैं, या फिर कहा जाए कि आप अलग-अलग टाइप की सिक्योरिटी को खरीद लेते हैं और उसके बदले आप पैसा देते हैं। अलग-अलग टाइप की सिक्योरिटी लास्ट क्लास में भी मैंने बताया था। समता अंश जैसे इक्विटी शेयर्स, पूर्वाधिकार अंश जैसे प्रेफरेंस शेयर या ऋण पत्र, आपका लोन वगैरह, ट्रेजरी बिल, इन सारी चीजों में क्या करते हैं आप, इन, इन सारी चीजों को आप खरीद लेते हैं, एक आम इंसान खरीद लेता है और इसके बदले बिजनेसमैन को पैसा दे देता है, और उसके बदले आपको क्या मिलता रहता है, आपको उसका डिविडेंड, उसका लाभांश मिलता रहता है या फिर उसका ब्याज मिलता रहता है। तो एक सेविंग जो है वो एक जगह पड़ी रहे, बेकार जाए, इससे बेहतर क्या है, वित्तीय बाजार आपको ये सुविधा प्रदान करता है कि वो जो आपकी सेविंग या वो जो आपकी बचत ऐसे ही खाली पड़ी है, उसे यहाँ Financial Market में यानी वित्तीय बाजार में उसे उपयोग में ले आया जाता है। ये हो गया इसका पहला कार्य। दूसरे कार्य पर आते हैं, मूल्य खोज में सहायक, फैसिलिटेट प्राइस डिस्कवरी। किसी भी वस्तु या सेवा का मूल्य मांग एवं पूर्ति की शक्तियों द्वारा निर्धारित किया, निर्धारित होता है। सिंपल है आपका कि आप किसी भी चीज को खरीदते हो तो उसकी खरीदने की जो प्राइस होती है उसका जो मूल्य है वो कैसे निर्धारित होता है, जितनी उस चीज की डिमांड है, यानी जितनी ज्यादा उस चीज की मांग है या जितना ज्यादा वो पूर्ति उसकी की जा पा रही है, यानी डिमांड और सप्लाई जो है, पूर्ति और मांग जो आपका है, ये आपके किसी भी वस्तु की प्राइस को या उसके मूल्य को तय करता है। इसी तरीके से आपकी ये प्रतिभूतियां भी हैं, यानी सिक्योरिटीज भी हैं, जिनकी प्राइस सेट होती है, जिनका मूल्य सेट होता है कहाँ पर, इस वित्तीय बाजार में। जितना ज्यादा किसी कंपनी के शेयर्स डिमांड में हैं, जितना ज्यादा किसी कंपनी के अंश जो हैं, शेयर्स मतलब अंश जो हैं, वो जितना ज्यादा डिमांड में होते हैं, जितना ज्यादा मांग में होते हैं, उस शेयर के प्राइस उतने ही बड़े होते हैं, उतने ही ज्यादा होते हैं, उसका मूल्य उतना ही ज्यादा होता है उन, उन शेयर्स का। तो ये चीज क्या है आपकी कि आप जितनी अच्छी कंपनी का शेयर खरीदोगे उतना ही ज्यादा आपको आगे फ्यूचर में या आगे भविष्य में लाभांश मिलने का चांस होता है। तो इसीलिए यहाँ पे आपके जितनी प्रतिभूतियां हैं उनके मूल्य को तय किया जाता है। वस्तुओं एवं सेवाओं की भांति ही निवेशक भी अपनी प्रतिभूतियों के मूल्य की खोज करता है। जैसे हम, जैसे एक वस्तु या सेवाएं आप देते हैं तो आप किसको वस्तु या सेवा देते हैं, जो सबसे ज्यादा उसकी प्राइस देने को, मूल्य देने के लिए तैयार है। आपके पास एक गाड़ी है, आप उस गाड़ी को बेचना चाहते हैं तो आप किसको गाड़ी बेचेंगे, जो सबसे ज्यादा बोली है, जो सबसे ज्यादा दाम उसका लगाएगा आप उसे देंगे। ये चीज क्या होगी, जहां पे आपके कार की, गाड़ी की सबसे ज्यादा डिमांड होगी आप उसी को वो गाड़ी बेचेंगे। सेम यही चीज आपकी क्या होती है, प्रतिभूतियों में भी होती है कि जितना ज्यादा आपके सिक्योरिटीज की, आपकी प्रतिभूतियों की, जहां पर जिस निवेशक के पास सबसे ज्यादा मूल्य वो तय करेगा, आप वहीं पर अपनी सिक्योरिटीज को, प्रतिभूतियों को बेचेंगे। तो ये आपको क्या मिला, आपको उसका, आपको अपनी प्रतिभूतियों का सही मूल्य मिलता है। और ये कहाँ मिलता है आपको, वित्तीय बाजार में। वित्तीय बाजार निवेशकों को उचित मूल्य प्रदान करने में सहायक होता है। और वित्तीय बाजार एक ऐसी जगह है जहां पे आप अपने जितने भी प्रतिभूतियां हैं उनका सही मूल्य या उचित मूल्य पा सकते हैं। आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। इस वित्तीय बाजार में आपको आपके जितने भी सिक्योरिटीज हैं, जितनी भी प्रतिभूतियां हैं, उनका बिल्कुल सही उचित दाम मिल जाएगा, जिससे आपको भी नुकसान ना हो और जिसको आप ये प्रतिभूतियां बेच रहे हैं उसे भी नुकसान ना हो। तो ये काम भी आपका यहाँ होता है। तीसरा आते हैं, वित्तीय संपत्तियों में तरलता प्रदान करता है, यानी provide liquidity to financial assets.
वित्तीय बाजारों में वित्तीय प्रतिभूतियों को आसानी से खरीदा और बेचा जाता है। अभी हम सारे टाइम यही देख रहे हैं कि यहाँ ये एक ऐसी, ऐसा स्थान है जहाँ पे आपके प्रतिभूतियाँ, आपके जितने भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, सिक्योरिटीज है, उनको बेचा और खरीदा जाता है। यही कारण है कि वित्तीय बाजार प्रतिभूतियों को रोकड़ में परिवर्तित करने के लिए एक एक आधार प्रदान करते हैं। आपको अपनी प्रतिभूतियाँ, यानी एक बिजनेसमैन को अपनी प्रतिभूतियाँ, सिक्योरिटीज को अगर मनी में कन्वर्ट करना है तो वो कहाँ आए उसके लिए? वो इस वित्तीय बाजार में आए। वित्तीय बाजार एक ऐसा स्थान है उसके लिए जहाँ वो अपनी सिक्योरिटीज को पैसे में कन्वर्ट कर सकता है। इस पैसे में कन्वर्ट करने को हम क्या कहते हैं? हम तरलता कहते हैं कि आपने अपनी संपत्तियों को तरलता में, तरलता प्रदान की है। आपको पैसे की जरूरत है, आपने सिक्योरिटीज बेची, आपको पैसा मिल गया। यानी कि क्या है, आपके पास लिक्विडिटी अमाउंट आ गई, आपके पास संपत्ति आ गई, आपके पास पैसा आ गया जिसको आप बिजनेस में लगा सकते हो। इसके अलावा इसी कारण से यहाँ प्रतिभूतियों की में तरलता रहती है और इसी वजह से क्योंकि आपको अपने प्रतिभूतियों को पैसे में कन्वर्ट करने की, रोकड़ में कन्वर्ट करने की, परिवर्तित करने की एक शक्ति प्रदान हो जाती है, तो इसके द्वारा आपको तरलता प्रदान हो जाती है। अर्थात द्वितीय बाजार के माध्यम से निवेशक जब भी चाहे अपने धन को प्रतिभूतियों में निवेश कर सकता है एवं जब चाहे निवेश को पुनः धन में बदल सकता है। हम चाहें तो अब हमारे पास पैसा है, हम क्या करें, हम सिक्योरिटीज खरीद लें, यानी हमने क्या किया, अपने रोकड़ को किसमें परिवर्तित कर दिया, प्रतिभूतियों में। एक बिजनेसमैन को पैसे की जरूरत है, उसने क्या किया, उसने अपनी प्रतिभूतियों को आपसे पैसा लेकर अपनी प्रतिभूतियों को रोकड़ में परिवर्तित कर दिया। तो ये काम, ये पूरा लेन देन जो आपका है, एक संपत्ति को या एक मैं कहूँ तो प्रतिभूतियों को पैसे में कन्वर्ट करने का और पैसे को वापस प्रतिभूतियों में कन्वर्ट करने का जो एक स्थान है वो आपको कहाँ मिलता है, इस वित्तीय बाजार में मिलता है। चौथा पॉइंट देखते हैं, व्यवहारों की लागत कम करना, यानी reduce the cost of transaction. प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करने, करते समय अनेक सूचनाओं की आवश्यकता होती है। अनेक सूचनाओं की आवश्यकता होती है जब भी हम शेयर्स वगैरह खरीदते हैं, ठीक है। जब हम शेयर्स खरीदते हैं तो उसमें हमें ऐसे ही किसी कंपनी के जाके शेयर नहीं खरीद लेते हम और पैसा उनको नहीं दे देते, हम उनके बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हैं, हमें बहुत सारी सूचनाओं की आवश्यकता होती है। तो यहाँ वहाँ भटकने से बेहतर होता है कि हम इस वित्तीय बाजार से हर एक कंपनी के बारे में, हर एक बिजनेसमैन के बारे में आसानी से जान सकते हैं। और जब हम ये समझें कि हाँ वो बिजनेसमैन मेरे पैसे को ऐसे ही वेस्ट नहीं करेगा या मेरे जितना भी पैसा है उसको लेकर भाग नहीं जाएगा, नुकसान नहीं करवाएगा मेरा, तो हम क्या करते हैं, हम उसकी प्रतिभूतियाँ खरीद के उस कंपनी को पैसा दे देते हैं, यानी हम एक निवेशक के तौर पर वहाँ पे अपना पैसा निवेश कर देते हैं। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए? सूचनाएँ चाहिए, हमें उस बिजनेसमैन के बारे में पता तो होना चाहिए। इन्हें प्राप्त करने में बहुत समय व धन खर्च होता है। अगर हमारे पास Financial Market यानी वित्तीय बाजार की सुविधा ना हो तो एक बिजनेसमैन के बारे में जानने में हमें इधर उधर बहुत समय और बहुत धन व्यर्थ करना पड़ेगा, और वो सब कुछ हमारा कहाँ बच जाता है? इसी Financial Market में यानी वित्तीय बाजार में हमें सबके बारे में सूचनाएँ मिल जाती हैं, वो भी मुफ्त में मिल जाती हैं, हमें उसके लिए कोई खर्चा नहीं करना पड़ता और जल्दी मिल जाती हैं सूचनाएँ। तो ये भी एक कार्य है वित्तीय बाजार का जो हमें आसानी से आ, हमारी जितनी प्रतिभूतियाँ हैं उनके क्रय विक्रय में सहायक होता है। वित्तीय बाजार द्वारा ये सूचनाएँ बिना किसी लागत के उपलब्ध हो जाती हैं। अभी मैंने बताया कोई हमारा खर्चा नहीं होता है, हम बस वहाँ जाते हैं स्टॉक मार्केट, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, हमें पसंद आता है तो हम अपनी प्रतिभूतियों को बेच देते हैं, या अगर हमें पसंद आता है तो हम अपने पैसे को एक बिजनेसमैन को देकर उससे प्रतिभूतियाँ खरीद लेते हैं। इस प्रकार वित्तीय बाजार व्यवहारों की लागत को कम करने में काम करता है। इसीलिए हमारे लागत जो होती है, कॉस्ट जो होती है, ये सारी इंफॉर्मेशन, ये सारी सूचनाओं को प्राप्त करने में जो खर्चा होता है वो यहाँ हमारा बहुत कम हो जाता है या बिल्कुल खर्चा नहीं होता जब हम वित्तीय बाजार का सहारा लेकर कोई भी ट्रांजैक्शन, कोई भी क्रय विक्रय करते हैं अपने पैसे का या अपने प्रतिभूतियों का। तो ये चार मेन फंक्शन है आपके, चार मेन कार्य हैं आपके वित्तीय बाजार के। जो एक वित्तीय बाजार होना क्यों जरूरी है, क्या-क्या काम करता है वित्तीय बाजार, वो यहाँ पे हमने देखा। इसके अलावा अगर इससे पहले आपने वित्तीय बाजार का मीनिंग नहीं देखा है, उसका अर्थ नहीं समझा है, तो इससे पहले वाला वीडियो जरूर देख लें। उसका लिंक मैं आपको अपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और आगे भी इस चैप्टर से रिलेटेड जितने जितने टॉपिक हैं उन सबका वीडियो मैं बनाऊँगी। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए कि मैंने वीडियो डाला है और आप उसे तुरंत आसानी से देख सके। बाकी अगर वीडियो समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो लाइक पर जरूर क्लिक करें। और अगर कोई आपके तरफ से कोई सवाल है या आप कोई हमें डायरेक्शन देना चाहते हैं कि इस तरीके से हम एक्सप्लेन करें तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you and have a nice day.